बदायू में दो बच्चों की हत्या का दूसरा आरोपी जावेद आखरकार पुलिस की गिरफ्त में आ चुका है पुलिस ने उसके उपर 25,000 का इनाम भी रखा था जावेद की गिरफ्तारी कहां से हुई और इस घटना के बारे में उसने क्या कुछ बताया ये पूरी डीटेल जानकारी मैं आपको इस वीडियो के जरीए दूँगी इसलिए वीडियो को अन तक आप जरूर देखेगा लेकिन अगर अभी तक आपने News 18 इंडिया के YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले बदायू में जो हुआ उस घटना को हर कोई जानता है लेकिन दर्शको को मैं आप फिर से बता दू कि बीते मंगलवार आखरकार बदायू में हुआ क्या था जिसने बदायू में हाला तनावपूर्ण कर दिये थे बदायू कि इस सिविल लाइन था इलाके के कॉलनी में दो बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई ये इतने क्रूर तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया कि जिसने भी तस्वीरे देखी वो विचलित हो उठा आपको बता दे कि उन बच्चों के परिवार के ठीक सामने ही ये दो आरोपी सलून चलाते थे ये बच्चे उनके पास अपनी बाल कटवाने भी जाय करते थे लेकिन उस दिन जो हुआ उसका अंदेशा किसी को भी नहीं था ये दोनों आरोपी बच्चे के घर पहुँचे, बच्चे के परिवार से मदद मांगी, पांच हिजार रूपई की मदद मांगी गई, मदद उन्हें दे भी दी गई लेकिन इसके बाद इन दोनों बच्चों को मौत के घाट उतार दिया गया चाकू से वार किया गया, ताबड तोड हमला उनके उपर किया गया और उसके बाद यह आरोपी वहाँ से भागने के फिराक में थे उसमें पुलिस ने एक आरोपी साजित को अनकाउंटर में मार गिराया जबकि दूसरा आरोपी जो जावेद वो फरार होने में काम्याब रहा था पुलिस लगातार उसकी तलाश कर रही थी और इसलिए 25,000 का इनाम भी उसके उपर रखा गया था अब जावेद की गिरफतारी किया गया पहले स्थानिये लोगों ने उससे पकड़ा और उसके बाद उसका एक वीडियो बनाया जो वीडियो काफी तेजी से सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में जावेद बार बार अपना अधार कार दिखा कर ये पुष्टी करता हुआ दिखाई दे रहा है कि वो ही जावेद है लेकिन इस घटना के बारे में वो ये कह रहा है कि जो कुछ भी बदायू में उस दिन हुआ उसमें उसका कोई हाथ नहीं है ये सब कुछ उसके बड़े भाई साजित ने किया वो खुद को बेकसूर बता रहा है और ये कह रहा है कि मेरे पास तमाम लोगों की फोन रिकॉर्डिंग्स हैं जिसमें वो बता रहे हैं कि मेरे भाई ने ऐसी घटना को अंज्राम दिया है अब पुलिस की गिरफ्ट में जावेद आ चुका है और एक मात्र वो कड़ी है जावेद जो तमाम सवालों के जवाब दे सकता है इस बीच पोस्ट मॉटम रिपॉर्ट भी सामने आ चुकी है बच्चों के शरीर पर 23 से ज्यादा बार चाकु से वार किये गए थे और साजि रहे हैं क्यूंकि इस घटना का आखir मकसद क्या था ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है कुछ लोग बता रहे है कि ये आप सी रंजिश का मामला है जबकि कुछ लोग इसमें तंत्र मंत्र वाली बाते भी कह रहे हैं कि जो आरोपी था उसके उपर कुछ तंत्र मंत्र का साया था और इसी की वज़ह से उसने बच्चों की कुरूर हत्या को अंजाम दिया लेकिन आखिर असली वज़ह क्या थी ये सिर्फ अगर इस वक्त कोई बता सकता है तो वो हमें किसी तरीके की कोई मदद नहीं चाहिए हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि आखिर इस घटना को अंजाम क्यों दिया गया हमसे क्या दुश्मनी थी हमारे बच्चों का क्या कसूर था कि उन्हें इस तरीके से उनकी हत्या कर दी गई और इस सवाल का जवाब भी पुलिस झाल झाल झाल